हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है कुकिंग विद Amrita में। आज मैं रेसिपी शेयर कर रही हूँ चॉकलेट stirrer की, जिसे आप हॉट या कोल्ड किसी भी तरह से बना सकते हैं। आज मैं छः तरह के चॉकलेट stirrer की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, साथ ही इसके सारे टिप्स और ट्रिक्स जिससे आप परफेक्ट चॉकलेट stirrer बना सकते हैं और साथ ही साथ इससे आप अपनी मनपसंद और भी बहुत सारे फ्लेवर्स के चॉकलेट stirrer बना पाएंगे। साथ ही इस वीडियो में मैंने चॉकलेट stirrer की पैकेजिंग कैसे हम करते हैं, इसे हम कैसे गिफ्ट दे सकते हैं और इसे हम यूज कैसे करते हैं, यह भी वीडियो के अंत में बताया है। चॉकलेट stirrer बनाने के लिए मैंने मोर्डे कंपनी की डार्क मिल्क और वाइट कंपाउंड लिए हैं। आपको जितने चॉकलेट stirrer बनाने हैं उसके हिसाब से चॉकलेट ले लें और इसे एक बाउल में ले लें। मैंने सभी को माइक्रोवेव में मेल्ट किया है, आप चाहें तो डबल बॉयलर में भी मेल्ट कर सकते हैं। चॉकलेट को मैंने 30 सेकेंड माइक्रोवेव में मेल्ट किया और उसके बाद बीट किया और यदि यह अच्छे से बिल्कुल पोरिंग कंसिस्टेंसी नहीं है तो हम 20 सेकेंड और माइक्रोवेव कर लेंगे और चॉकलेट हमारा रेडी हो जाएगा। कभी भी माइक्रोवेव में एक साथ 30 सेकेंड से ज़्यादा माइक्रोवेव ना करें, इससे चॉकलेट जलने का डर रहता है। वाइट कंपाउंड लेते समय आप इसके मैन्युफैक्चरिंग डेट ज़रूर देखें क्योंकि यह जल्दी ख़राब हो जाता है। चॉकलेट कंपाउंड हमेशा रूम टेम्परेचर पे ही स्टोर करें। यदि आप चाहें तो चॉकलेट कंपाउंड की जगह पे प्योर चॉकलेट का भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने डार्क मिल्क और वाइट तीनों चॉकलेट को माइक्रोवेव में मेल्ट कर लिया है। अब हम चॉकलेट stirrer बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं बना रही हूँ केसर hot cold chocolate stirrer. Kesar hot cold chocolate stirrer बनाने के लिए मैंने चार बड़े चम्मच वाइट चॉकलेट मेल्ट किया हुआ लिया है। इसमें मैंने एक चुटकी केसर और एक चुटकी ड्राई येलो फूड कलर डाला है। चॉकलेट में हम कभी भी लिक्विड फूड कलर का यूज़ नहीं करते हैं। सभी को हम अच्छे से मिक्स करते हैं। चॉकलेट stirrer बनाने के लिए मैंने चाय का यूज़ एंड थ्रो छोटा वाला कप लिया है और उसमें मैं सारे चॉकलेट्स को डाल देती हूँ। चॉकलेट्स को डालने के बाद इसे टैप करना बहुत ज़रूरी है। यदि आप टैप नहीं करेंगे इसमें एयर बबल्स रह जाएंगे, जिससे कि चॉकलेट बनने के बाद इसमें छेद छेद रहेगा। चॉकलेट को अच्छी तरह से टैप करने के बाद इसमें मैंने एक प्लास्टिक का स्पून डाल दिया है। आप चाहें तो वुडन स्पून, आइसक्रीम स्टिक या फिर कुल्फ़ी स्टिक कुछ भी डाल सकते हैं। अब चॉकलेट stirrer को मैं 10 मिनट के लिए फ्रिज में सेट होने रखती हूँ। 10 मिनट के बाद यह आसानी से डिमोल्ड हो जाता है और यदि ये आसानी से डिमोल्ड नहीं हो तो इसे 5 मिनट के लिए फ्रीजर में रख दें, ये आराम से निकल जाएगा।
आप इसी प्रकार से इलायची पाउडर और ग्रीन कलर का यूज़ करके इलायची फ्लेवर चॉकलेट stirrer बना सकते हैं। अब मैं बना रही हूँ स्ट्रॉबेरी मूसली चॉकलेट stirrer. इसके लिए मैंने चार बड़े चम्मच मेल्टेड वाइट चॉकलेट लिया है। इसमें मैं दो drop strawberry essence oil based डाल रही हूँ। इसमें वाटर बेस्ड एसेंस नहीं जाएगा। और इसके साथ ही मैंने पिंक जेल कलर डाला है। मेरे पास ड्राई फ़ूड कलर नहीं था। आप चॉकलेट में ड्राई कैंडी या जेल फ़ूड कलर का इस्तेमाल कर सकते हैं। चॉकलेट में कभी भी वाटर बेस्ड फ़ूड कलर का इस्तेमाल नहीं करें। अब इन सभी चीज़ों का हम अच्छी तरह से मिक्स करते हैं। यदि आप स्ट्रॉबेरी फ्लेवर चॉकलेट stirrer बनाना चाहते हैं तो इसे बस कप में डालें, टैप करें और फ्रिज में डालें, आपका तैयार हो जाएगा। स्ट्रॉबेरी म्यूसली चॉकलेट stirrer बना रही हूँ। इसके लिए मैंने स्ट्रॉबेरी फ्लेवर वाले चॉकलेट को मैंने कप में डाल दिया है। इसे हम अच्छी तरह से टैप करेंगे। छः से सात बार टैप करना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो आपके चॉकलेट stirrer में छेद छेद दिखेगा। अब मैं इसमें एक प्लास्टिक स्पून लगा रही हूँ और इसके बाद मैं इस पर म्यूसली को थोड़ा सा डाल देती हूँ। यदि आप चाहें तो बैटर में भी म्यूसली डाल सकते हैं। अब इसे फ्रिज में 10 मिनट के लिए सेट होने रखें और आपका स्ट्रॉबेरी म्यूसली चॉकलेट stirrer तैयार हो जाएगा। और यदि आप मूसली की जगह पे कॉर्नफ्लेक्स का यूज़ करेंगे तो आपका स्ट्रॉबेरी कॉर्नफ्लेक्स चॉकलेट stirrer तैयार हो जाएगा। फ्रिज में से 10 मिनट के बाद हम निकाल लेते हैं, यह इजीली डिमोल्ड हो जाता है। अब हम बना रहे हैं ठंडाई मसाला Hot/Cold chocolate stirrer. इसके लिए मैंने एक बाउल में चार बड़े चम्मच मेल्टेड वाइट चॉकलेट लिया है और इसमें मैं ठंडाई मसाला आधा बड़े चम्मच और एक pinch dry green food colour डाल रही हूँ। सभी को हम अच्छे से मिक्स करते हैं। अब इसे हम एक कप में डाल देंगे और कप को सात से आठ बार अच्छी तरह से टैप करेंगे। अगेन टैप करना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो आपके चॉकलेट stirrer में छेद छेद दिखेगा। और कप में उसके बाद हम एक कुल्फ़ी स्टिक लगा देंगे और इसके साथ ऊपर में मैंने थोड़े से बादाम पिस्ता चॉप किया हुआ डेकोरेट करने के लिए डाल दिया है। अब इसे हम 10 मिनट के लिए फ्रिज में सेट करेंगे। ठंडाई मसाला की तरह ही आप चाहें तो kulfi mix hot chocolate stirrer बना सकते हैं। इसमें आप ठंडाई मसाला और ग्रीन कलर की जगह पे kulfi premix पाउडर और येलो फ़ूड कलर का इस्तेमाल करेंगे। kulfi premix की रेसिपी का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। 10 मिनट के बाद ठंडाई मसाला चॉकलेट stirrer को हम फ्रिज से निकालते हैं और डिमोल्ड कर लेते हैं। यदि यह आसानी से नहीं निकल रहा हो तो इसे पाँच मिनट के लिए फ्रीजर में रख दें, यह आसानी से निकल जाएगा।
अब मैं बना रही हूँ Oreo hot cold chocolate stirrer. इसके लिए मैंने एक बाउल में चार बड़े चम्मच वाइट चॉकलेट मेल्टेड लिया है और साथ ही मैंने दो ओरियो बिस्किट लिए हैं। इसमें से एक को मैं चूरा बना के चॉकलेट में डालूँगी और दूसरे से मैं डेकोरेट करूँगी। तो एक बिस्किट को मैं चूरा बना के क्रीम के साथ चॉकलेट में डाल रही हूँ और इसे अब मैं अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी। मिक्स करने के बाद इसे हम एक कप में डाल देंगे और कप में डालने के बाद सात से आठ बार अच्छी तरह से टैप करेंगे। टैप करना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो आपके चॉकलेट stirrer में छेद छेद आ जाएगा। टैप करने के बाद इसमें मैंने एक कुल्फ़ी स्टिक डाल दिया है और अब कप को आप 10 मिनट के लिए फ्रिज में सेट होने के लिए रख दें। ओरियो चॉकलेट stirrer की तरह ही आप बॉर्बन चॉकलेट stirrer भी बना सकते हैं और साथ ही साथ आपको जो भी कुकीज़ या बिस्किट पसंद हो, उसके भी आप चॉकलेट stirrer बना सकते हैं। इसके लिए आप चॉकलेट मेल्टेड ले लें और उसमें एक कुकीज़ या बिस्किट चूरा बना के डाल दें और एक से डेकोरेट कर दें और सबको मिक्स करके कप में डालकर अच्छी तरह से टैप करके फ्रिज में सेट होने रख दें। हमारा ओरियो चॉकलेट stirrer भी फ्रिज में सेट हो गया है। अब हम इसे डिमोल्ड कर लेते हैं। नेक्स्ट हम बना रहे हैं Bournvita hot cold chocolate stirrer. इसे बनाने के लिए मैंने एक बाउल में चार बड़े चम्मच मेल्टेड डार्क चॉकलेट लिया है और इसमें मैंने एक बड़े चम्मच बॉर्नवीटा पाउडर डाल दिया है। अब हम दोनों को अच्छी तरह से मिक्स करते हैं ताकि दोनों एक साथ हो जाएँ और इसके बाद हम इसे एक कप में डाल देंगे और कप में डालने के बाद इसे हम छः से सात बार अच्छी तरह से टैप करेंगे और टैप करने के बाद इसमें मैंने एक प्लास्टिक स्पून लगा दिया है और उसके बाद हम इस कप को 10 मिनट के लिए फ्रिज में सेट होने रख देंगे। बॉर्नवीटा चॉकलेट stirrer की तरह ही यदि आप चाहें तो हॉर्लिक्स चॉकलेट stirrer भी बना सकते हैं, कॉम्प्लान चॉकलेट stirrer भी बना सकते हैं और डार्क चॉकलेट की जगह पे यदि आप चाहें तो मिल्क चॉकलेट या वाइट चॉकलेट का भी यूज़ कर सकते हैं। यह आपके टेस्ट और पसंद पे निर्भर करता है। चॉकलेट कप में डालते समय हमेशा ध्यान रखें कि यह कप की दीवारों से न लगे, नहीं तो आपके चॉकलेट stirrer की फिनिशिंग अच्छी नहीं आएगी। बॉर्नवीटा चॉकलेट stirrer को फ्रिज में डाले हुए 10 मिनट हो गया। अब हम इसे डिमोल्ड कर लेते हैं। बॉर्नवीटा चॉकलेट stirrer में मैंने डेकोरेशन के लिए ऊपर से थोड़े से बॉर्नवीटा पाउडर भी यूज किए हैं। आप इसे स्पून लगाने से पहले या बाद कभी भी यूज कर सकते हैं। अब मैं बना रही हूँ double hot cold chocolate stirrer. इसके लिए एक बाउल में मैंने दो बड़े चम्मच मेल्टेड डार्क चॉकलेट लिया है और इसे मैंने एक कप के कप में डाल दिया है। कप केक केक की जगह पे आप चाय वाले कप का भी यूज कर सकते हैं या फिर प्लास्टिक वाले पानी कप का भी यूज कर सकते हैं।
यह आपकी अपनी पसंद पर निर्भर करता है। अब इसे मैं अच्छे से टैप करती हूँ और टैप करने के बाद कप के कप को हम तिरछा कर देंगे और इसे तिरछे तिरछे में ही तीन चार बार फिर टैप करेंगे और इसी तरह से इसे हम फ्रिज में सेट होने रख देंगे, साइड में कुछ भी सहारा लगा के। और पाँच मिनट के बाद निकालते हैं, यह हमारा सेट हो गया है। अब इसमें मैं दूसरी तरफ से एक से डेढ़ बड़ा चम्मच मेल्टेड वाइट चॉकलेट डाल रही हूँ और उसे भी मैं तिरछा करके डालूँगी ताकि अपोजिट साइड में सेम तरह से तिरछा आए। और इसे मैं तीन से चार बार टैप कर दूँगी और फिर इसे फ्रिज में तिरछा ही सेट होने रख देंगे। फ्रिज में सेट होने रखने से पहले मैंने इसमें एक कुल्फ़ी स्टिक लगा दी है, जो आप वीडियो में देख सकते हैं। इसे मैंने डार्क और वाइट चॉकलेट से बनाया है। आप चाहें तो मिल्क और वाइट चॉकलेट से बनाएं, डार्क और मिल्क चॉकलेट से बनाएं, यह आपकी अपनी पसंद पे निर्भर करता है। फ्रिज में रखे हुए कप के कप को 10 मिनट हो गए हैं। अब हम इसे डिमोल्ड कर लेते हैं और यदि यह आसानी से डिमोल्ड नहीं हो तो इसे आप पाँच मिनट के लिए फ्रीजर में रख दें, यह आसानी से डिमोल्ड हो जाएगा। इस तरह से हमने छः प्रकार के चॉकलेट stirrer बना लिए हैं। अब हम इसकी पैकेजिंग कैसे करते हैं वो देखेंगे ताकि हम किसी को गिफ्ट या रिटर्न गिफ्ट में चॉकलेट stirrer दे सकें। चॉकलेट stirrer को पैक करने के लिए मैंने सेलोफिन शीट को स्क्वायर शेप में कप के हिसाब से काट लिया है और चारों कोनों को पकड़कर हम इकट्ठा करते हैं और इसके बॉटम में एक रिबन की सहायता से बांध देते हैं। सबसे पहले हम रिबन से एक गांठ लगाते हैं और फिर उसके बाद वीडियो में देखिए मैंने इसमें एक और बार बांध दिया है और रिबन को कट कर दिया। इस प्रकार से हमारे चॉकलेट कप stirrer की पैकिंग हो गई। इसे हम आठ, दस या बारह के सेट में गिफ्ट हैम्पर में पैक करके दे सकते हैं। अब यदि आपको बच्चों के बर्थडे के रिटर्न गिफ्ट में देना है तो इसके लिए इस तरह का एक कप लें और कप के अंदर चॉकलेट कप stirrer को डालकर और इसको सेलोफिन से जैसे पहले पैक किया था उस तरह से पैक करके आप रिटर्न गिफ्ट में दे सकते हैं। अब पैकेजिंग करने के बाद हॉट या कोल्ड चॉकलेट stirrer को हम यूज कैसे करें, इसके लिए मैंने एक ग्लास में 300 ml के लगभग दूध लिया है। दूध हमें बिल्कुल गर्म लेना है और इसमें मैंने बॉर्नविटा फ्लेवर चॉकलेट stirrer डाल दिया है। आप किसी भी फ्लेवर का यूज़ कर लें।
और इसमें मैंने इसे लगभग एक से डेढ़ मिनट तक मिक्स किया और उसके बाद ये बिल्कुल उसमें मेल्ट हो जाता है और इस प्रकार हमारा हॉट चॉकलेट stirrer तैयार हो जाता है। यदि आप कोल्ड चॉकलेट stirrer पीना चाहते हैं तो इसके लिए आप मेल्टेड चॉकलेट वाले ग्लास को फ्रिज में रख दें और ठंडा होने के बाद यूज़ करें। इस प्रकार आपका कोल्ड चॉकलेट stirrer भी तैयार हो जाएगा। यह वीडियो चॉकलेट stirrer का पार्ट टू वीडियो है। यदि आप पूरे अच्छी तरह से चॉकलेट stirrer को समझना चाहते हैं इसके लिए आप दोनों पार्ट को देखें। पार्ट वन का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। यदि आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल ऑप्शन को ज़रूर सेलेक्ट करें। Bye bye.